यहाँ पर देखिए कुछ charges है। ये charges अपने आसपास के रीजन में हर एक पॉइंट पे Electric Potential क्रिएट करेगा। यहाँ पर एक पॉइंट है, हम ये पता करेंगे कि इन सब charges के कारण इस पॉइंट में जो Potential बनेगा उसके लिए एक्सप्रेशन क्या होगा। देखिए, हम ये जानते हैं कि अगर कोई पॉइंट चार्ज हो तो उस पॉइंट चार्ज से एक सर्टेन डिस्टेंस दूर, लेट से आर डिस्टेंस दूर अगर कोई पॉइंट हो तो उस पॉइंट में जो Potential बनता है वो Potential होता है one over four pi epsilon naught into उस चार्ज का मैग्नीट्यूड, जो कि इस केस में क्यू सब वन है, डिवाइडेड बाय उस पॉइंट का डिस्टेंस उस चार्ज से। वेल, अगर ये स्फेरिकल बॉडी हुआ, इसमें कुछ चार्ज हुआ, चाहे वो चार्ज सरफेस में रिसाइड करे यूनिफॉर्मली या फिर इसके अंदर पूरे वॉल्यूम में यूनिफॉर्मली रिसाइड करे, तो भी हम ये फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं जब तक कि ये पॉइंट इस बॉडी से बाहर हो, इस बॉडी के बाहर हो। मतलब ऐसा नहीं कि आर, ये जो डिस्टेंस है या फिर ये जो पॉइंट है ये पॉइंट इस बॉडी के अंदर हो, ऐसा ना हो जब तक, तब तक हम ये वाला फार्मूला अप्लाई कर सकते हैं और ये पॉइंट चार्ज के लिए हर समय एप्लीकेबल होता है। ये हो गया इस पॉइंट में इस चार्ज के कारण बना Potential. लेट से वो Potential V1 है, तो V1 is equal to this one. अब Q2 चार्ज के लिए भी इस पॉइंट में कुछ Potential बनेगा। लेट से कि ये Q2 चार्ज जो है ये इस पॉइंट से या फिर पॉइंट इस Q2 चार्ज से R2 डिस्टेंस दूर है। यहाँ पर मैं इसे R1 कर दे रहा हूँ तो यहाँ पर ये R1 हो गया। वेल, तो इस केस में जो Potential बनेगा सिर्फ इस चार्ज के कारण इस पॉइंट में, वो इसी तरह का फॉर्मूला बनेगा, one over four pi epsilon naught into किस चार्ज के कारण बन रहा Potential, Q2 चार्ज के कारण। डिस्टेंस कितना उस पॉइंट का Q2 चार्ज से R2 है। सिमिलरली अगर Q3 चार्ज इस पॉइंट से अगर R3 डिस्टेंस हो, मतलब पॉइंट अगर Q3 चार्ज से R3 डिस्टेंस दूर हो, तो ये जो Potential बनाएगा V3 इस पॉइंट में V2 बना रहा है ये Q2 चार्ज और V3 बना रहा है ये Q3 चार्ज। सो V3 भी कुछ इसी तरह का फॉर्मूला होगा। अब चार्ज Q3 है डिवाइडेड बाय R3। अब देखिए टोटल Potential यहाँ पर कितना होगा। हमें पता है कि Electric Potential जो है ये Electric Potential एक स्केलर क्वांटिटी है। This is a scalar quantity, vector quantity तो है नहीं कि वेक्टर एडिशन होगा। यहाँ पर टोटल Potential पता करने के लिए हमें सीधे इन तीनों का जो वैल्यूज़ हैं इन तीनों को जोड़ देना होगा। तो जो नेट Potential होगा वो V1, V2 और V3 का एल्जेब्रिक एडिशन होगा। तो जोड़ के देखें, यहाँ से हम कॉमन आउट कर सकते हैं one over four pi epsilon naught और ब्रैकेट के अंदर रहेगा Q1 divided by R one plus Q two divided by R two plus Q Three divided by R three. अगर इसे हम समेशन के नोटेशन में लिखें तो नेट Potential जो होगा ये होगा one over four pi epsilon naught और समेशन ऑफ, यहाँ बहुत सारे टर्म्स का समेशन है, तो Q I divided by R I. यहाँ पर आई का वैल्यू क्या होगा? आई का वैल्यू सबसे पहले वन, फिर टू, फिर three. So I starts from one up to three. अगर एन चार्जेस रहे तो यहाँ पर थ्री के जगह एन हो जाएगा। वेल, तो ये हो गया समेशन के नोटेशन में टोटल Potential एक पॉइंट का जब उसके आसपास बहुत सारे चार्जेस रहे। अब देखिए अगर इनको हम कुछ वैल्यू असाइन करते हैं, जैसे कि यहाँ पर दो माइक्रोकूलम, छः माइक्रोकूलम और आठ माइक्रोकूलम का चार्ज है। एक पॉइंट ऐसा सिचुएटेड है जो कि पहले चार्ज से दो मीटर दूर, दूसरे चार्ज से तीन मीटर दूर और तीसरे चार्ज से दो मीटर दूर हो। तो इस समय जैसे कि हमने फार्मूला देखा था नेट Potential का, तो वो नेट Potential का फार्मूला था one over four pi epsilon naught. Obviously this is Coulomb's constant, जिसका वैल्यू होता है nine into ten to the power nine, और अगर यूनिट देखें इसका ये होता है newton metre square पर कूलम स्क्वायर। चलिए ये तो हो गया बाहर वाला पार्ट, ब्रैकेट के बाहर वाला पार्ट, और ब्रैकेट के अंदर हमने देखा था कि Q one divided by R one, Q two divided by R two और Q three divided by R three का ये समेशन हो रहा है। अब हमें क्या करना है, सिर्फ वैल्यूज पुट कर देना है। तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट करेंगे nine into ten to the power nine. Finally इसका यूनिट वोल्ट होगा। सारे एसआई सिस्टम में हम ये मेजर कर रहे हैं, डिस्टेंस भी एसआई सिस्टम में है। माइक्रो कूलम को कूलम में कन्वर्ट हो, करना होगा। माइक्रो का मतलब ही होता है ten to the power negative six. तो ये हो गया two into ten to the power negative six coulomb. तो ये आप याद रखें। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर फाइनल जो यूनिट होगा ये वोल्ट ही होगा, तो यहाँ पर मैं यूनिट नहीं लिख रहा हूँ। अब Q one divided by R one, Q one है ये दो micro coulomb, so two into ten to the power negative six divided by R one हो गया दो मीटर का, सो सिर्फ दो लिखते हैं यहाँ पर क्योंकि एसआई सिस्टम में सब कुछ है, तो फाइनल यूनिट जो है ये वोल्ट ही हो जाएगा। क्यू टू, क्यू टू का वैल्यू है six microcoulomb, six into ten to the power negative six divided by distance देखें थ्री मीटर का है, और फाइनली ये आठ माइक्रोकूलम का है, eight into ten to the power negative six divided by दो मीटर के लिए ये टू। तो आप यहाँ से ten to the power negative six को आप यहाँ से हटा के यहाँ कॉमन कर सकते हैं, कॉमन निकाल सकते हैं। So ten to the power negative six भी है यहाँ पर, that is equal to nine into ten to the power nine into ये ten to the power negative six यहाँ पर लिख देते हैं, ten to the power negative six into two divided by two is one plus six divided by three is two plus eight divided by two is four.
वेल, तो ये बन गया nine into ten to the power nine into ten to the power negative six, ये हो गया ten to the power three, और two plus one is three plus four is seven, और यूनिट इसका वोल्ट होगा, सो इंटू सेवन इतना वोल्ट। तो इसे हम लिख सकते हैं sixty three into ten to the power three volt. पर ऐसा लिखना ठीक नहीं होता जब टेन के पावर में हम इसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इसे टेन से छोटा होना होता है और वन या उससे बड़ा होना होता है। तो इसी चीज़ को हम सिक्स पॉइंट थ्री लिख सकते हैं। सिक्स पॉइंट थ्री तो टेन फिर से मल्टीप्लाई करना होगा इसके साथ, तब जाके ये सिक्सटी थ्री होगा, वही टेन मल्टीप्लाई कर देंगे हम इसके साथ तो ये हो जाएगा टेन टू द पावर फोर. तो इतना वोल्ट, इतना volt six point three into ten to the power four volt ये यहाँ का Potential होगा। अब देखिए हर समय ये जो चार्ज है पॉइंट चार्ज नहीं होगा कि सर्टेन पॉइंट में चार्ज सिचुएटेड है, ऐसा नहीं होगा, बल्कि कभी-कभार ऐसा भी हो सकता है कि चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड हो। जैसे कि मान लें ये पॉइंट है और यहाँ पर इस वायर में कुछ चार्ज दिया गया, इस वायर में let us से क्यू अमाउंट का चार्ज दिया गया, जिसके कारण यहाँ पर जो चार्ज डेंसिटी है, यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी बना, लैम्डा यूनिफॉर्म चार्ज डेंसिटी बना, charge density line charge density बना। यहाँ पर लाइन चार्ज डेंसिटी का मतलब होता है चार्ज पर यूनिट लेंथ। अब यहाँ पर आप गौर करें कि अगर आप देखें यहाँ पर मैं एक पॉइंट अगर कंसीडर करता हूँ, इस जगह पे एक छोटा सा रीजन मैं कंसीडर करता हूँ यहाँ पर, तो फिर आप ये पाएंगे कि यहाँ से इस पॉइंट का एक छोटा सा लेंथ मैं यहाँ कंसीडर कर लेता हूँ, लेट से डी एल लेंथ कंसीडर करता हूँ, तो यहाँ से इस पॉइंट का एक डिस्टेंस होगा। तो ये छोटा सा चार्ज जो यहाँ पर बनेगा वो यहाँ पर एक Potential क्रिएट करेगा। यहाँ पर भी आपको एक छोटा सा लेंथ अगर आप कंसीडर करें तो यहाँ भी जो चार्ज है उस चार्ज के कारण यहाँ पर एक Potential बनेगा। लेकिन देखिए लेंथ जो है या डिस्टेंसेस जो है, डिस्टेंसेस फिक्स्ड नहीं है। इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए सबसे पहले तो हम ये पता कर लेते हैं कि एक छोटा सा, एक छोटा सा एलिमेंट के लिए यहाँ पर कितना Potential बनेगा, क्योंकि जब एलिमेंट बहुत छोटा हम कंसिडर करेंगे उस समय इस एलिमेंट के हर एक पॉइंट से इस पॉइंट का या इस जहाँ पर Potential हम पता कर रहे हैं इस पॉइंट का डिस्टेंस को हम सेम मान सकते हैं, क्योंकि ये एलिमेंट बहुत छोटा है। वेल, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इस छोटे से एलिमेंट के लिए यहाँ पर जो Potential बनेगा, लेट से कि वो Potential यहाँ पर dV बन रहा है, वो Potential कितना होगा वो हम पता करते हैं, फिर आगे चल के उसे इंटीग्रेट कर देते हैं। तो ये जो Potential यहाँ पर बनेगा सिर्फ इतना छोटा सा एलिमेंट के लिए, इसके लिए हमें ये भी पता होना होगा कि इस छोटा सा एलिमेंट में चार्ज कितना है। लेट से कि इस छोटा सा एलिमेंट में डी क्यू चार्ज है, तो ये डी क्यू का वैल्यू कितना होगा, सबसे पहले तो हमें ये पता करना होगा that D Q is equal to जो लाइन चार्ज डेंसिटी है इनटू जिस एलिमेंट के लिए यहाँ पर चार्ज हम पता कर रहे हैं उस एलिमेंट का कितना लेंथ है, वो लेंथ है डी एल।
ऐसा क्यों? क्योंकि ये चार्ज डेंसिटी बताता है चार्ज पर यूनिट लेंथ, और ये क्या है? वो लेंथ जिसके कारण जो चार्ज बन रहा है, जिसे हम पता कर रहे हैं। तो charge per unit length into length is equal to total charge. तो ये यहाँ का चार्ज हो गया, इस जगह का, इस छोटे से एलिमेंट का चार्ज हो गया यहाँ पर। अब जब हम Potential पता करेंगे ये एलिमेंट के लिए Potential, that Potential is equal to one over four pi epsilon naught into कितना चार्ज है, lambda into D L charge है, डिवाइडेड बाय डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ का distance, let us say that distance is R, तो यहाँ पर हम आर लिख देंगे। और जब हम टोटल Potential पता करते हैं, that total Potential is integration of this dV। यहाँ पर पूरा का पूरा, यहाँ तो एक एलिमेंट हमने कंसिडर किया, ऐसा और भी छोटे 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 बहुत सारे एलिमेंट्स होंगे, सब के कारण यहाँ पर Potential बनेगा। तो सारे पोटेंशियल्स को हमें जोड़ देना है, वही होता है integration, and that is equal to integration of one over four pi epsilon naught into lambda D L over R. तो इस तरह से हम इसे सॉल्व करते हैं। प्रैक्टिकल एग्जाम्पल भी हम देखेंगे, आसान सा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देखेंगे। तो ये तो लाइन एलिमेंट के लिए, लेट से कि ये जो लेंथ है, टोटल लेंथ या टोटल ये जो लाइन है, इसे हमने एल नाम दे दिया, तो हम जो इंटीग्रेट करेंगे over this whole length L. एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। इस केस में क्या है, इस केस में एक सरफेस है, इस सरफेस में कुछ चार्ज दिया गया, इस सरफेस में लेट से कि क्यू चार्ज दिया गया, जिसके कारण यहाँ का सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा बन गया। इस पूरे रीजन में यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डेंसिटी बना सिग्मा। और यहाँ पर ये पॉइंट है जिस पॉइंट में हमें Potential पता करना है, Electric Potential. तो यहाँ भी हम सेम, अ, लॉजिक अप्लाई करते हैं, एक छोटा सा हम एलिमेंट कंसीडर कर लेते हैं, सरफेस एलिमेंट कंसीडर कर लेते हैं, और लेट से यहाँ से इस पॉइंट का डिस्टेंस जो है ये डिस्टेंस आर है। तो इस छोटा सा एलिमेंट में सबसे पहले तो देखिए चार्ज कितना है, let us say D Q amount of charge है। तो यहाँ पर ये जो डी क्यू का वैल्यू होगा, ये डी क्यू जो चार्ज यहाँ पर इस एलिमेंट में है, that is equal to surface charge density into इसका जो एरिया है। लेट अस से, लेट अस से ये छोटा सा एरिया जो है, ये छोटा सा एरिया डी एस है। तो हम कहेंगे कि जो टोटल चार्ज है that is equal to surface charge density into वो जो एरिया एलिमेंट है वो उसका एरिया। सेम लॉजिक है, यहाँ पर जो लॉजिक अप्लाई किया हमने यहाँ भी वही लॉजिक है। सरफेस चार्ज डेंसिटी का मतलब होता है कि charge per unit area. So charge per unit area into area is equal to total charge इस एलिमेंट में। यहाँ भी हम सेम लॉजिक अप्लाई करते हैं। सबसे पहले तो यहाँ जो इस छोटा सा एलिमेंट के लिए Potential बनेगा that is let us say that is dV, ये dV का वैल्यू हम कैलकुलेट करते हैं, that is equal to one over four pi epsilon naught into into surface charge density into the area of the that, uh, that element, that surface element divided by यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है आर। और फाइनल Potential जब हम पता करते हैं तो हम इस चीज़ को, इस dV को इंटीग्रेट करते हैं पूरा का पूरा सरफेस में। Let us say that surface is S, तो इंटीग्रेट करेंगे हम पूरा सरफेस में। इसका भी एक एग्जाम्पल देखेंगे हम। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। सपोज कि एक ऐसा वॉल्यूम है, इस वॉल्यूम में कुछ चार्ज दिया गया, लेट अस से क्यू चार्ज दिया गया, और ये कंडक्टर नहीं है जिसके कारण कि पूरा चार्ज इसके पूरे वॉल्यूम में सिचुएटेड हो गया। कंडक्टर होता तो क्या होता है, सरफेस में आ, आके चार्ज रिसाइड कर जाता, लेकिन चूँकि ये नॉन कंडक्टिंग एलिमेंट है तो इसके कारण क्या है कि चार्ज जो है पूरा का पूरा वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड हो गया, और पूरा का पूरा वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड होने के कारण यहाँ पर वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी जो है ये रो बना। लॉजिक सेम है, यहाँ पर भी हम वही करते हैं, तरीका वही होता है। छोटा सा हम एक वॉल्यूम, छोटा सा वॉल्यूम एलिमेंट कंसीडर कर लेते हैं। लेट अस से इसका वॉल्यूम है डी टाउ और यहाँ से इस पॉइंट का डिस्टेंस है आर, तो हम सबसे पहले तो डी टाउ में जितना चार्ज है वो हम पता कर लेते हैं। सो यहाँ पर लेट से चार्ज जो है डी क्यू चार्ज है, and that D Q, that D Q is equal to the volume charge density into volume of this element. अब, अब जो, जो Potential बनेगा, इस सिर्फ इतना सा एलिमेंट के लिए जो Potential बनेगा, that let us say that is dV, तो वो जो dV होगा, that dV is equal to, that dV is equal to ये जो चार्ज है, सबसे पहले तो मैं one over four pi epsilon naught लिख दूँ, इनटू जो चार्ज है यहाँ पर वो चार्ज कितना है, रो डी टाउ डिवाइडेड बाय यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, पॉइंट का डिस्टेंस उस एलिमेंट से या उस चार्ज से, तो वो डिस्टेंस है आर। जब हम टोटल Potential पता करेंगे तो हम इसी चीज़ को dV को इंटीग्रेट कर देंगे over the whole volume. Let us say that volume is tau, तो ओवर द होल वॉल्यूम हम इसे इंटीग्रेट करेंगे। चलिए इसका कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देख लेते हैं। सबसे पहले सिनेरियो ऐसा है कि यहाँ पर एक रिंग है और रिंग का जो एक्सिस है उस एक्सिस के किसी एक पॉइंट में सिचुएटेड है एक पॉइंट, एक्सिस में किसी भी जगह पे सिचुएटेड है ये पॉइंट। एक बार देख ले थ्री डायमेंशनली बिल्कुल एक्सिस में सिचुएटेड है। आप एक बार फिर से देख ले, ये बिल्कुल एक्सिस में सिचुएटेड है। अब हमें क्या करना है, यहाँ का Potential पता करना है। सबसे पहले मान ले कि यहाँ पर Q चार्ज दिया गया और, और साथ ही साथ इसका जो रेडियस है, रिंग का जो रेडियस है, that radius is a small letter r, और ये पॉइंट जो है इसके सेंटर से, इसके सेंटर से लेट अस से कि ये डिस्टेंस दूर है d, d डिस्टेंस दूर है।
अब यहाँ पर हमें ये पता करना होगा कि जो Potential बनेगा इस जगह का वो Potential कितना बनेगा। वेल, जब Q charge हम यहाँ पर देंगे तो यहाँ पर एक, एक लाइन चार्ज डेंसिटी बनेगा, let us say that is lambda. और ये लाइन चार्ज डेंसिटी बनना कितना चाहिए, द होल लेंथ पे टू पाई आर लेंथ होगा इसका, क्योंकि इसका रेडियस आर है। होल लेंथ जो कि है two pi r, two pi r में अगर Q charge होगा तो charge density, line charge density होगा चार्ज डिवाइडेड बाय लेंथ, कितना लेंथ में वो डिस्ट्रीब्यूटेड हुआ, दैट इज टू पाई आर। अब यहाँ से आगे हम पता करेंगे इस पॉइंट में जो Potential बनेगा वो। इसके लिए हम यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट कंसीडर कर लेते हैं, बहुत छोटा सा एलिमेंट। इस छोटा सा एलिमेंट का लेंथ है dl, और यहाँ से इस जगह से ये एलिमेंट जो है, इस एलिमेंट से इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस कितना होना चाहिए, इसे कैलकुलेट किया जा सकता है। ये डिस्टेंस कितना होगा, आप गौर से देखें, यहाँ से लेके यहाँ तक ये तो रेडियस हो गया आर, ये रेडियस हो गया, ये डी हो गया, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, और यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो हम इस लेंथ को dl जो एलिमेंट है यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को हम कह सकते हैं that is square root of r squared plus d squared. चलिए इसे एक नाम भी दे देते हैं, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस को चलिए एक नाम दे देते हैं, ये नाम हो गया y, let us say y distance दूर है, that y is equal to this one. अब हमें क्या करना होगा, यहाँ पर जो चार्ज है, इस dl एलिमेंट में जो चार्ज है, उस चार्ज के कारण यहाँ पर कितना Potential बन रहा वो देखना होगा। तो यहाँ पर इस जगह पे जो चार्ज है वो चार्ज होगा लाइन चार्ज डेंसिटी इनटू इस एलिमेंट का लेंथ जो कि है dl। अगर वैल्यूज आप पुट करते हैं यहाँ पर तो ये हो जाएगा टोटल चार्ज, इसे dq नाम दे देते हैं, dq is equal to this one, that is equal to q divided by two pi r into dl। अब इसके कारण, इस चार्ज के कारण इससे इतना डिस्टेंस दूर, square root of r square plus d square, इतना डिस्टेंस दूर किसी एक पॉइंट में Potential कितना बनेगा वो सबसे पहले हम पता करेंगे। लेट अस से वो Potential dV है सिर्फ एलिमेंट के लिए, सो वो Potential dV is equal to one over four pi epsilon naught into कितना चार्ज है यहाँ पर, तो यहाँ पर इतना चार्ज है, इतना, so Q, Q divided by two pi r into D L, इतना चार्ज है, charge divided by charge divided by distance, ये डिस्टेंस कितना है, ये वाला वो डिस्टेंस हो गया, square root of r squared plus d squared. अब हमें क्या करना है, वो जो Potential है, टोटल Potential पता करने के लिए हमें dV को इस पूरा का पूरा जो रिंग है, पूरा का पूरा रिंग के लिए जो जो एलिमेंट बनेगा सबको इंटीग्रेट कर देना होगा। तो ये जो पूरा का पूरा लेंथ होगा ये ऑब्वियसली टू पाई आर होगा।
हम dV को इंटीग्रेट करेंगे। That is, that is equal to, that is equal to integration of 1 over 4 pi epsilon naught into Q over 2 pi r into dl को बाद में लिखते हैं, यहाँ पर square root of r square plus d square. देखिए इसका एक, एक, एक आसान सा लॉजिक भी होगा, उस पर भी हम लोग थोड़ी देर में बात करेंगे। अब इंटीग्रेट करेंगे over the whole length 2 pi r. यहाँ पर जो कांस्टेंट टर्म्स है उसे बाहर कर देते हैं, हम L के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। सो L के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये टर्म कांस्टेंट टर्म हो जाएगा, उस पर डिपेंडेंट नहीं होगा ऑब्वियसली। चार्ज भी उस पर डिपेंडेंट नहीं है, 2 पाई आर भी उस पर डिपेंडेंट नहीं है, आर तो इसका फिक्स है, रेडियस फिक्स है, गिवन है सिचुएशन, ये रिंग गिवन है तो आर भी फिक्स्ड है। और यहाँ पर d भी फिक्स्ड है क्योंकि हम जिस पॉइंट पे Potential पता कर रहे हैं उस पॉइंट के लिए ये d जो है ये फिक्स्ड होगा, तो ये टर्म भी एक कांस्टेंट टर्म है। इंटीग्रेट करेंगे हम dl को over the whole length 2 pi r. So dl को इंटीग्रेट करेंगे तो हमें L मिलेगा और टोटल जो हम 2 पाई आर टोटल लेंथ में जो इंटीग्रेट कर रहे हैं उसीलिए वो बन जाएगा 2 पाई आर. लॉजिक देखिए इसका क्या होता है कि dl ऐसे ही और dl और dl और dl ऐसे सारे dls को अगर आप जोड़ते जाएं तो अल्टीमेटली टोटल लेंथ कितना होगा, टोटल लेंथ हो जाएगा 2 pi r which is circumference of this circle. ये रिंग जो है, रिंग का लेंथ जो है वो मिल जाएगा हमें। So that is equal to 1 over 4 pi epsilon naught. थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा अभी, लेकिन वो आप जब एक आसान सा लॉजिक यहाँ पर लगाएंगे तो ये सिंपल दिखने लगेगा। So square root of r square plus d square into 2 pi r. देखिए 2 पाई आर और 2 पाई आर कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर। एक सिंपल फॉर्म में ये आपको दिखेगा 1 over 4 pi epsilon naught into Q divided by square root of r square plus d square. So ये एक सिंपल फॉर्म में रिप्रेजेंटेड हो गया। अब यहाँ पर आप लॉजिक लगाइए, देखिए मान ले ये वो पॉइंट है जिस पॉइंट पे हम Potential पता कर रहे हैं, ये वाला पॉइंट मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ, इससे इतना डिस्टेंस दूर, इतना डिस्टेंस दूर square root of r square plus d square which is y, y distance दूर एक चार्ज है, क्यू चार्ज है, क्यू चार्ज है, ये एक Potential बनाएगा यहाँ पर। अब अगर क्यू को मैं स्प्लिट कर देता हूँ दो पार्ट में, क्यू बाई टू और क्यू बाई टू, लेकिन डिस्टेंस सेम है, ये जो डिस्टेंस है मान ले वाई डिस्टेंस, यहाँ भी वाई डिस्टेंस ही है, तो फिर बोलिए Potential में कोई डिफरेंस होगा या नहीं होगा? ऑब्वियसली नहीं होना चाहिए। आप इसे इस तरह से देखें, यहाँ पर Q by two, Q by two दो चार्जेस था, एक ही पॉइंट पे दो चार्जेस था, मान ले ऐसा क्यू बाई टू और क्यू बाई टू यहीं पर था। अब ये कुछ Potential बना रहा। अब एक क्यू बाई टू को अगर मैं मूव करके एक दूसरे पॉइंट पे रखता हूं लेकिन डिस्टेंस उस पॉइंट से सेम हो, तो फिर वो इस जगह पे रहते हुए जितना Potential बना रहा था, ये, ये जो इस जगह पे था Q by two, यहाँ पर ये जितना Potential बना रहा था इस पॉइंट में, वो अगर इस जगह पे आ जाए, सेम डिस्टेंस दूर रहे, तो Potential तो वो उतना ही बनाएगा। मतलब कि यहाँ पर अगर y distance दूर Q charge है और उसी को मैं इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर दूं कि हर एक पॉइंट इस पॉइंट से सेम डिस्टेंस दूर हो, ऑब्वियसली होना भी चाहिए। ये पॉइंट अगर इसके एक्सिस में रहेगा रिंग का, तो ऑब्वियसली यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, मतलब हर पॉइंट का डिस्टेंस जो है उस पॉइंट से इस रिंग में हर पॉइंट का डिस्टेंस, वो डिस्टेंस सेम होगा। तो ऑब्वियसली इस केस में पूरे Q charge को अगर y distance दूर रखा जाता, पूरा का पूरा Q charge को इतना ही डिस्टेंस दूर रखा जाता, तो जो Potential होता उसे इस रिंग में डिस्ट्रीब्यूट कर देने से भी उतना ही Potential होगा। अब Q charge को अगर इस पॉइंट से y distance दूर रखा जाए तो Potential कितना बनेगा, one over four pi epsilon naught into charge Q है और डिस्टेंस है y, and y is r square plus d square. अब डिस्टेंस देख लेना इसका इस रिंग से, ये डिस्टेंस है which is square root of r square plus d square, और यही फॉर्मूला आपको यहाँ पर भी दिख रहा है। सिर्फ चार्ज जो है एक पॉइंट पे सिचुएटेड नहीं है, बल्कि ऐसे डिस्ट्रीब्यूटेड है कि इसका हर एक पॉइंट इस पॉइंट से इतना डिस्टेंस दूर है। अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं और हम ये देखेंगे, चलिए, कि एक डिस्क जिसमें कुछ चार्ज दिया गया, एक डिस्क के एक्सिस में अगर कोई पॉइंट सिचुएटेड हो तो फिर वहाँ पर Potential कितना बनेगा। आप दूसरे एंगल से भी देख लें, ये बिल्कुल एक्सिस में सिचुएटेड है ये पॉइंट। हमने मान लिया कि यहाँ पर इस डिस्क में जो चार्ज दिया गया ये Q अमाउंट का चार्ज दिया गया, और चलिए मान लेते हैं कि इसके सेंटर से इस पॉइंट का जो डिस्टेंस है ये डिस्टेंस d है। उससे पहले मैं इसका रेडियस लिख लेता हूँ, इस डिस्क का रेडियस है r, और, और यहाँ जो डिस्टेंस है इस पॉइंट का इसके सेंटर से ये डिस्टेंस let us से d है। अब देखिए, जब Q charge इस डिस्क में दिया जाएगा तो वो Q charge uniformly distributed हो जाएगा इस सरफेस में। तो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो गया, जिसके कारण इसका सरफेस चार्ज डेंसिटी बना सिग्मा। ये सरफेस चार्ज डेंसिटी होगा जितना चार्ज दिया गया डिवाइडेड बाय कितना सरफेस में वो चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है। तो वो सरफेस होगा ऑब्वियसली इसका सरफेस एरिया, डिस्क का surface area which is pi r squared. देखिए, आधा चार्ज ऊपर रहेगा, आधा चार्ज नीचे के सरफेस में रहेगा। आप इस पूरे डिस्क को एक ही सरफेस मान के चलिए कि वो एक ही सरफेस है। वैसे तो प्रैक्टिकली देखा जाए तो दो सरफेसेस है, ऊपर एक सरफेस नीचे एक सरफेस, लेकिन हम इसे एक सरफेस की तरह ट्रीट करेंगे क्योंकि ये बहुत ही पतला डिस्क है।
और जब भी हम कोई एलिमेंट कंसीडर करेंगे उसका ऊपर का सरफेस भी हम ले लेंगे, कंसीडर कर लेंगे, और नीचे का सरफेस भी कंसीडर्ड हो जाएगा। तो ओवरऑल ये आपको जो सरफेस चार्ज डेंसिटी दिखेगा वो इतना ही दिखेगा, चार्ज आधा ऊपर रहेगा आधा नीचे के सरफेस में रहेगा। वेल, तो ये तो हो गया चार्ज डेंसिटी इस, इस डिस्क का सरफेस चार्ज डेंसिटी। अब देखिए जो Potential हम इस पॉइंट पे पता करेंगे उसके लिए इससे थोड़ी देर पहले हमने क्या देखा था कि एक रिंग, एक रिंग में मान ले क्यू चार्ज है और रिंग के एक्सिस में सिचुएटेड एक पॉइंट है, यहाँ का Potential जब हम पता करेंगे और ये रेडियस इस रिंग का अगर आर हुआ तो हमने ये देखा कि यहाँ पर जो Potential बनता है ये होता है one over four pi epsilon naught into जो चार्ज है रिंग में डिवाइडेड बाय यहाँ रिंग के बिल्कुल, बिल्कुल किसी एक पॉइंट से, रिंग के किसी एक पॉइंट से इस पॉइंट का डिस्टेंस, जो कि ऑब्वियसली होगा square root of R square plus D square. तो यही वाला फॉर्मूला अब हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे, इस डिस्क को पतले पतले रिंग्स में हम तोड़ लेंगे। एक रिंग आपको यहाँ पर दिख रहा है, आर्बिट्रेरीली हमने एक रिंग को कंसीडर किया। इस रिंग का, इस रिंग का जो विड्थ है, इस रिंग का विड्थ मान लेते हैं डी एक्स है, बहुत पतला रिंग है हमने कंसीडर किया। और साथ ही साथ ये जो है, ये जो है इसका जो रेडियस है ये रेडियस एक्स है, x radius d x width. अब इस रिंग के कारण यहाँ पर जो Potential बनेगा वो Potential dV सबसे पहले हम कैलकुलेट करेंगे। फिर हम ऐसे जितने भी पतले पतले रिंग्स हो सकते हैं, शुरू से लेके यहाँ से लेके लास्ट तक जितने भी पतले पतले रिंग्स हो सकते हैं, सबको, सब के कारण बना हुआ Potential, Electric Potential को हम इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेट करने का मतलब ही होता है जोड़ देना, सबको हम जोड़ देंगे इंटीग्रेट के माध्यम से। अब देखिए यहाँ पर हमें सबसे पहले क्या चाहिए, इस रिंग में कितना चार्ज है ये हमें चाहिए होगा। ये वाला फॉर्मूला अगर हम अप्लाई कर, करते हैं तो रिंग में जो चार्ज है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो यहाँ पर रिंग में जो चार्ज है हमने मान लिया रिंग में चार्ज है डी क्यू, जो कि ऑब्वियसली बराबर होगा इस रिंग का सरफेस एरिया इनटू, इनटू जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है। तो फिर surface charge density which is Q divided by pi r squared into इसका जो एरिया होगा, इसका एरिया कितना होगा, ऑब्वियसली इस सर्कल का circumference which is two pi x into उसका विड्थ, बहुत पतला है तो ये फॉर्मूला हम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। पाई पाई कैंसिल कर दीजिए चलिए। तो फिर ये डी क्यू इस रिंग में सिचुएटेड चार्ज ये बन गया two Q divided by r squared x d x. अब इस रिंग में जो ये चार्ज है, इस चार्ज के कारण इस पॉइंट में जो Potential dV बन रहा है इसे हमें कैलकुलेट करना है। इसे कैलकुलेट करने के लिए हमें चाहिए होगा यहाँ से लेके इस रिंग के किसी भी पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस कितना होगा ये हमें चाहिए होगा। ये डिस्टेंस ऑब्वियसली अगर आप इस ट्रायंगल में देखें तो आप ये पाएंगे ये 90 डिग्री का एंगल बना, तो ऑब्वियसली ये जो डिस्टेंस हो जाएगा ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर्ड, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस देखिए एक्स है, x squared plus D squared. अब हम ये वाला फार्मूला यहाँ पर आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। ये वाला फार्मूला बता रहा है कि रिंग जिसमें कि क्यू चार्ज है, यहाँ पर ये रिंग जिसमें कि इतना चार्ज है, उस चार्ज के कारण इससे डी डिस्टेंस दूर एक पॉइंट इसके एक्सिस में, यहाँ भी एक्सिस से डी डिस्टेंस दूर एक पॉइंट है, उसके लिए जो Potential होता है वो इतना होता है। यहाँ पर ये डिस्टेंस जो है, ये डिस्टेंस है R squared plus D squared, वही डिस्टेंस यहाँ पर है, वो डिस्टेंस आपको यहाँ पर दिख रहा है x squared plus D square. तो फिर हम कहेंगे यहाँ से कि ये जो छोटा सा Potential बना, ये छोटा सा Potential इस रिंग के कारण, that is equal to one over four pi epsilon naught into Q. Q के जगह पे हम ये वाला वैल्यू लिखेंगे two Q divided by R squared, two Q divided by R squared x d x, x d x को यहाँ पर लिखते हैं एक्स डी एक्स। अब ये जो डिनोमिनेटर वाला टर्म है one over square root of R square plus D square के जगह अब है x square plus D square, so x square plus D square. इसे, इसे हम जब v पता करेंगे तो इस चीज़ को हमें इंटीग्रेट करना होगा। So, so v is equal to integration of this term. तो यहाँ पर इंटीग्रेशन देखिए x के रेस्पेक्ट में होगा, तो x पे इंडिपेंडेंट टर्म्स को चलिए पहले ही हम इंटीग्रल के बाहर लिख देते हैं। टू क्यू भी x पे इंडिपेंडेंट है, r भी x पे इंडिपेंडेंट है, because r, r क्या हो गया, इस डिस्क का रेडियस हो गया, ये भी इंडिपेंडेंट है। इंटीग्रल के अंदर रह जाएगा x over square root of x square plus D square और डी एक्स। लिमिट हमें बैठाना होगा यहाँ पर। लिमिट देखें कैसे बैठाएंगे, x के रेस्पेक्ट में हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, जितने भी ऐसे रिंग्स बनेंगे सारे रिंग्स के कारण जो Potential है उसे जोड़ना है। तो देखिए आपको पहला रिंग कहाँ पर मिलेगा, सबसे करीब रिंग कहाँ पर मिलेगा, बिल्कुल बिल्कुल इस सेंटर से सटा हुआ, और लास्ट रिंग जो है ये इसके बिल्कुल पेरीफेरी में होगा। ऐसा जो रिंग बन रहा है ये जो इस तरह से घूमते हुए लास्ट रिंग बनेगा। तो पहला जो रिंग है उसके लिए देखिए x का वैल्यू क्या होगा, x क्या है, distance of the ring from the centre. तो पहला रिंग जो है बिल्कुल सेंटर सटा हुआ होगा तो उसके लिए डिस्टेंस ज़ीरो हो जाएगा, और लास्ट रिंग जो होगा वो ऑब्वियसली इस डिस्क का जो रेडियस है उतना डिस्टेंस दूर होगा, विच इज़ आर। ये अब देखिए इसे इंटीग्रेट करने के लिए हमें एक ट्रिक फॉलो करना होगा। वो ट्रिक ये है कि हम सब्सटीट्यूशन मेथड यहाँ पर यूज़ करेंगे। हम यहाँ पर मान लेंगे कि y squared is equal to x squared plus d squared. यहाँ गौर से देखिए, अगर इसका value x square plus d square का वैल्यू वाई स्क्वायर हो जाएगा तो square root of this term will become y। अब देखिए यहाँ पर जब हम इसे डिफ्रेंशिएट कर देंगे, क्योंकि हमें यहाँ dx को भी सब्सटीट्यूट करना होगा dy से, सो यहाँ पर x के जगह पे y आएगा और dx के जगह पे dy आएगा। तो उस dy को लाने के लिए और उसके साथ dx का क्या रिलेशन है, हम इसे डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, दोनों साइड्स को डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। तो इस तरफ को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा two y, because y is x dependent, so two y d y. और इधर हमें क्या मिलेगा, इधर हमें मिलेगा टू एक्स डी एक्स, और चूंकि डी स्क्वायर ये कांस्टेंट टर्म है तो प्लस ज़ीरो, उसे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ज़ीरो बन जाएगा। बेसिकली अगर इसका आप लॉजिक देखें तो हम कहते हैं कि इक्वेशन के दोनों साइड को हम किसी एक के y या तो x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं। अगर हम ऐसा किए तो हमें मिलेगा two y d y over d x, x के रेस्पेक्ट में अगर हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हो तो, and that is equal to x square का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स। इसी डी एक्स को इस तरफ ले जाए तो ये डी एक्स यहाँ पर अपीयर करता है, यहाँ से वो चला जाता है। ये इसके पीछे का लॉजिक है, इस तरह से आप इस चीज़ को समझ सकते हैं। अब यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं और, और ये जो टू है और ये टू ये कैंसिल हो गया। So y d y is equal to x d x. तो यहाँ पर आप देखिए एक्स डी एक्स आपको मिल रहा है। सो उस एक्स डी एक्स के जगह पे आप वाई डी वाई लिख सकते हैं। तो फिर ये Potential जो है, ये Potential कितना बन जाएगा। और हाँ, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, Potential तो हम पता करेंगे ही, Potential तो पता करेंगे ही, x के जगह y का जो वैल्यू है वो तो पुट करेंगे, लेकिन उससे पहले आप ये भी देखें कि लिमिट जो हमने यहाँ पर लिखा था वो लिमिट x के टर्म पे था, x के रेस्पेक्ट में लिमिट था ये। अभी हमें y के रेस्पेक्ट में लिमिट भी बनाना है, तो y के रेस्पेक्ट में जब हम लिमिट बनाएंगे तो फिर देखें क्या होगा। सबसे पहले यहाँ पर x का वैल्यू ज़ीरो है, lower limit, so when, when x is zero, उस समय आप देखें y का वैल्यू क्या निकल के आएगा। उस समय y squared is equal to x squared plus d squared, x का वैल्यू तो ज़ीरो है, so that is equal to d squared. तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि y is equal to d। तो अब, अब जब x का वैल्यू r होगा उस समय भी हमें पता करना होगा y का वैल्यू कितना है। सो उस समय y स्क्वायर्ड का वैल्यू आएगा, y स्क्वायर्ड का वैल्यू आएगा r square plus d square. So हम यहाँ से कह सकते हैं कि y is equal to square root of r square plus d square. तो ये बन जाएगा इसका अपर लिमिट। चलिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ, यहाँ पर v V is equal to one over four pi epsilon naught into two Q over R squared और integration of x d x के जगह y d y, y d y और यहाँ पर ये जो है square root of x square plus d square, उसके जगह पे हमें मिल जाएगा y। सो y वहाँ पर y y कैंसिल हो गया। एक बार लिमिट भी लिख लेता हूँ यहाँ पर। सो लिमिट जो है, लिमिट है d, y के रेस्पेक्ट में लिमिट होगा d to square root of r square plus d square. अब देखिए यहाँ पर इंटीग्रेशन होगा किसका, dy का इंटीग्रेशन होगा। So v, v is equal to one over four pi epsilon naught into two Q over R squared, integration of d y is y और लिमिट है d to square root of r square plus d square. क्या करना होता है, अपर लिमिट को y के जगह पे बैठाना होता है, माइनस लोअर लिमिट को y के जगह पे बैठाना होता है। So that is equal to one over four pi epsilon naught into two Q over R squared और यहाँ पर हम अपर लिमिट y के जगह पे square root of r squared plus d squared minus lower limit d उसे हम बैठाएंगे। तो ये, ये हमें मिल गया expression, expression for potential, electric potential due to charged, uniformly charged disc. वो पॉइंट इसके एक्सिस में होगा डिस्क के, वो पॉइंट उसके सेंटर से, डिस्क के सेंटर से डी डिस्टेंस दूर होगा और उस डिस्क का रेडियस आर होगा, उसमें क्यू चार्ज दिया जाएगा, तब ये उसका फॉर्मूला बना। सो, इस तरह से हम इंटीग्रेशन को यूज़ करके, एलिमेंट्री चार्जेस को यूज़ करके, charge densities जैसे कि surface charge density, line charge density, इनको हम यूज़ करते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे इक्वी पोटेंशियल सरफेस पे, जिसका लिंक आपको यहीं पर स्क्रीन पे मिल जाएगा। playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो जल्द मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.